ठीक है, so a pentagon is given to you. ठीक है, अगला सवाल देखना, ये भी बहुत आसान सवाल है। ठीक है, there is nothing in this question. Okay, a pentagon is given to you like this. Okay, अगला सवाल ध्यान से देखना। एक आपको इस तरीके से एक, एक पेंटागन दिया है। ठीक है, पेंटागन मतलब हैविंग फाइव साइड्स। ठीक है, और ये जो पॉइंट है, this point, this point is given S, ये पॉइंट एस है। ठीक है, और उसके अलावा फिर आपको साइड्स दिए हैं। सपोज ये जो साइड है ये ए है, सपोज ये जो साइड है ये बी है, सपोज ये साइड सी है, सपोज ये साइड डी है, सपोज ये साइड ई है। ठीक है, एस इज द पॉइंट, और ये जो पांच साइड्स हैं इनके नाम A B C D E है। ठीक है, so they are, it is a pentagon. और सबसे अच्छी बात क्या है, ये एक रेगुलर, अ, polygon कह रहा है वो। रेगुलर का मतलब क्या है, what is the meaning of regular? Regular polygon का मतलब क्या है हिमकेश, ध्यान से देखना। रेगुलर का मतलब होता है all sides are same. So A will be is equal to B will be is equal to C is equal to D is equal to E, all the sides are same. ठीक है, A is equal to B is equal to C is equal to D is equal to E, all the sides are same. ठीक है, वेरी गुड शिखर वर्मा। ठीक है, ऑल द साइड्स आर सेम। ठीक है, अब आपसे क्या कहा, cat is walking on the periphery of a regular polygon. Periphery का मतलब है उस बाउंड्री में। ठीक है, and it starts from the point S और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रही है। तो मैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन आपको दिखा दूं। ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन ये है। ठीक है, हाईलाइट कर लेता हूं मैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन इज दिस। ठीक है, एरो दिखा रहा हूं इस तरीके से, इस तरीके से। ठीक है, clockwise direction is from A to B, then B to C, then C to D, फिर डी टू ई, इस तरीके से। This is the clockwise direction. Okay, I will make one arrow also. ठीक है, ब्लू से आपको एरो दिखाता हूँ इस तरीके से। ठीक है, फिर इस तरीके से, फिर इस तरीके से, फिर इस तरीके से। ठीक है, अब आपसे क्या बोला है, what is given to you. Okay, so this is the clockwise direction. What is given to you, आपसे कहा है which side will the cat reach after walking 18 by 25 of distance. 18 by 25 of distance, 18 by 25 of distance. अब टोटल डिस्टेंस कितनी होगी ये आप ले सकते हो। टोटल डिस्टेंस आप ज़रूर आप 25 के मल्टीपल में लो, क्योंकि 18 बाई 25 मैं चाहता हूँ कि फ्रैक्शन में ना आए। आप कुछ भी ले सकते हो, आप, आप टोटल डिस्टेंस ले सकते हो। Suppose from point S to S सारी डिस्टेंस को अगर आप ऐड करो, अगर आप A plus B plus C plus D plus E पांचों डिस्टेंस को ऐड करो तो सपोज आप सोचो कि 500 kilometre is the total distance.
ठीक है, और जो कैट ने ट्रैवल करी है distance, it is nothing but 18 by 25, ठीक है। So cat, cat travelled how much, 18 upon 25 into 500 kilometre, ठीक है, इतनी डिस्टेंस कैट ने ट्रैवल करी है, ठीक है। अब एक चीज़ और आपको समझना पड़ेगा, अगर टोटल डिस्टेंस 500 किलोमीटर है तो ए कितना जाएगा, A will be 100 kilometre, B will be also 100 kilometre, C will be again 100 kilometre, D will be again 100 kilometre, E will be again 100 kilometre, क्योंकि सारी डिस्टेंसेस सेम है तो 100 100 100 100 डिवाइड होंगी, ठीक है। और यहाँ से कितना जाएगा, कैट ट्रैवल्ड कितने किलोमीटर, ठीक है, 18 by 25 of the total distance, distance you have taken 500, ठीक है, ओके, तो इससे काट लो 25 20 टाइम्स, सो कितना आ गया, 360 किलोमीटर आ गया। सो कैट हैज ट्रैवल्ड 360 किलोमीटर। अब 360 किलोमीटर कहाँ आएगा, ठीक है, जब वो ए ट्रैवल करेगा तो 100 हो गया, बी ट्रैवल करेगा तो 100 और 200 हो गया, सी ट्रैवल करेगा तो 300 हो गया, जब डी ट्रैवल करेगा तो दैट विल बी 400 ना, तो 360 इज, इज, तो मैं ऐसे लिख लेता हूँ कि इतना दिस पॉइंट, ठीक है, इतना ये कितना है, 100 किलोमीटर ट्रैवल कर लिया है, इतना यहाँ पर इस पॉइंट में कैट ने कितना ट्रैवल कर लिया है, 200 किलोमीटर, इस पॉइंट में कैट ने कितना ट्रैवल कर दिया है, 300 किलोमीटर, और कहीं ना कहीं यहाँ पर कैट अगर पहुँच जाती तो यहाँ पर वो 400 किलोमीटर ट्रैवल कर लेती, लेकिन वो सिर्फ 18 बाई 25 ट्रैवल कर रही है ऑफ द होल डिस्टेंस, तो वो 360, इसका मतलब 300 और 400 के बीच में, तो क्या है वो, कौन सी, कौन सी साइड है वो, it is side D, it is side D, तो वही आपसे पूछा है। वेरी गुड, ठीक है, all, all you have given the right answer, ठीक है। Why Ekta is saying why to take total distance 500, ताकि जो 18 बाई 25 वो इजीली सॉल्व हो जाए, ठीक है। आप 100 किलोमीटर भी ले सकते हो, 25 के मल्टीपल में लेना है भाई आपको, ताकि कैलकुलेशन इजी हो जाए। आप कुछ भी ले लो, आप कुछ भी ले लो, अगर आप 70 किलोमीटर ले लेते हो ना तो फ्रैक्शन में आएगा, ठीक है, it will come in fraction. अरे you can take any value यार, आप कोई सी भी वैल्यू लो, you can take any value, but, but जो मेरा फ्रैक्शन है ना 18 बाई 25 वो सॉल्व हो जाए, बस 25 कैंसिल हो जाए, आई डोंट वांट इन फ्रैक्शंस। अगर बाय द वे डिस्टेंस आती है 360 अपॉन 5 किलोमीटर फिर, या 360 अपॉन 13 किलोमीटर, फिर आप कैसे उसको करते, कितना टफ हो जाता, ठीक है।